what's up guys welcome back to my channel बच्चों का बहुत डाउट आ रहा है और बहुत इंपॉइंट बाद यह जानने की भी है कि किस तरह से apply करना है spot round के लिए क्या ऐसी अपने आप बैटे बैटे spot round में entry हो जाए कि ऐसा नहीं होगा सारे round में करना कुछ नहीं पड़ता है अपने आप round to round आप्रमोर्ट हो जाते हैं हर round में आप consider हो जाते हैं बट spot round में ऐसा नहीं होगा spot round के लिए apply करना पड़ता है spot round के लिए फिर से preference बना के देनी पड़ती spot round में बहुत चीज़े हैं तो आप यह notice को ध्यान से देखो मैंने पहले भी बताया था कि last video में की what is spot on how to apply लेकिन फिर एक बड़ चोड़ी वीडियो में थ्यान से सुन लो कल 10 बजे क्या होगा 10 से 11 बजे तक में क्या होगा आपकी vacant seats की list display होगी सबसे पहले आपको से देखना है और यह देखना है कौन-कौन से college में क्या-क्या सी फिर आपको वहाँ पस spot admission करके आपके dashboard पर यह सब कुछ होगा आपको उस पर क्लिक करना है apply करना है apply करके वहाँ पर आपको preference बरने का मौका दिया जाएगा ठीक है यही लिखाता notice में तो preference में आप सिर्फ उनी courses और combination को बढ़ोगे जिन में seat खाली है सिर्फ जहां पर seats vacant दिखा रहा है vacant seats की लिस्ट में आपको उनके लिए apply करना है और जिसके लिए प्रोग्राम specific eligibility भी देख लेना वाणना उसके विए से आप reject भी हो सकते हो ठीक है तो जिस जिस course के लिए आप eligible हो आपको उन-उन courses के लिए apply करना है preference बनानी अच्छे से arrange करना है और submit करना है तभी आप spot round में consider किया जाओगे अब यह जैसे spot round 10-12 जब भी आएगा लेट भी हो सकता है जल्दी भी आ सकता है मैं वीडियो बना कर डाल दूँगा चानल को subscribe कर लो बैल आगा इंद बालो spot round में eligible होने के लिए अब तब eligible तो खेर वो सब हैं जिनने कोई को जब तक नहीं मिला है जिनने कुछ भी मिलिया वो लोग eligible नहीं पूरे स्टेप पर मैं आपको गाइड करता रहूंगा कि कल सुब अपडेट आने वाली है all the very best